Hello students, welcome to Padhle Humanities. मैं हूं आपकी अनुष्या दीदी और आज के क्लास में हम लोग Political Science के फर्स्ट चैप्टर को स्टार्ट करने वाले हैं। तो आपकी एक बुक है Political Theory, उसका फर्स्ट चैप्टर जो है Political Theory an Introduction, हम आज के क्लास में उस चैप्टर को स्टार्ट करने वाले हैं। एंड I understand आप लोग स्टूडेंट्स हो, हमारा एक एम तो ये रहता है कि चैप्टर को अच्छे से समझना है, फुल मार्क्स लाने हैं, पर मार्क्स के अलावा भी I want you all कि आप इस चैप्टर को एकदम दिल से समझो, क्योंकि I understand कि आप में से काफी सारे बच्चों के बहुत बड़े-बड़े एम्स हैं, आप लोग दुनिया बदलना चाहते हो, सिस्टम बदलना चाहते हो, तो अगर आप ये सब करना चाहते हो, पॉलिटिक्स ट्रूली क्या होता है वो समझना चाहते हो, तो ये बुक आपको वो चीजें सिखा देंगी। ठीक है, चलो ऑन that note start करते हैं हम लोग अपना आज का लेक्चर। जो भी बच्चे ज्वाइन कर चुके हैं जल्दी जल्दी क्लास को लाइक कर दो और हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर दो ऐसे और भी क्लासेस के लिए। चलो, तो अगर हम बात करें ह्यूमन बींग्स की, तो ह्यूमन बींग्स के दो बहुत ही यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। ठीक है, ह्यूमन बींग्स हम भी लिविंग बींग्स हैं, है ना, पर बाकी लिविंग बींग्स के कंटेक्स्ट में अगर हम ह्यूमन बींग्स की बात करें तो हम लोग दो मामले में अलग हैं। ठीक है, क्या है वो दो एस्पेक्ट्स? ठीक है, point one, we possess reason and the ability to reflect on the action. ठीक है, हम ना रीजन करने की एबिलिटी रखते हैं। ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो मैं पढ़ रही हूँ, ठीक है, तो मैं खुद सोच सकती हूँ कि मैं पढ़ क्यों रही हूँ। कल मेरा एग्जाम है, ठीक है, मैं अपने लाइफ में कुछ बढ़िया करना चाहती हूँ, तो मैं एग्जाम में बढ़िया नंबर लाने के लिए पढ़ रही हूँ। ठीक है, तो हम लोग रीजन समझ सकते हैं। ठीक है, हमें, हमारे पास हमेशा वाई का जवाब होता है कि हम ये क्यों कर रहे हैं। ठीक है, तो हमारे पास रीजन करने की एबिलिटी है। ठीक है, पॉइंट वन ये। सेकेंड पॉइंट क्या है? We also have the capacity to use language and communicate. ठीक है, हमारे पास और क्या एक कैरेक्टरिस्टिक होता है कि हमारे पास ये एबिलिटी भी है कि हम अपने थॉट्स को किसी और तक कन्वे कर पाए। तो अगर आप मेरे पास आके पूछते हो कि दीदी क्यों पढ़ रहे हो, तो मैं आपको भी बता पाऊंगी कि कल एग्जाम है, नंबर लाने इसलिए पढ़ रहे हो, है ना। तो ये दो कैरेक्टरिस्टिक्स याद रखना जो ह्यूमंस के अंदर होते हैं। पॉइंट वन, हम रीजन कर लेते हैं हर एक चीज को। पॉइंट टू, हम उस रीजन को कम्युनिकेट भी कर सकते हैं। ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब ये जो दो कैरेक्टरिस्टिक्स है ना हम ह्यूमंस की, यही दो कैरेक्टरिस्टिक्स रूट है Political Theory का। ठीक है, Political Theory में हम हमेशा रीजन के पीछे भागते हैं कि ऐसा क्यों, और हम उस रीजन को कम्युनिकेट करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, तो Political Theory ये जो चैप्टर है, ये वैसे ये जो चैप्टर है इससे आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन मिलेगा कि है क्या Political Theory. ठीक है, तो Political Theory में क्या करते हैं, हम बहुत सारी चीजों को क्वेश्चन करते हैं। जैसे कि जब आप Political Theory को पढ़ोगे तो आपके दिमाग में अलग-अलग क्वेश्चंस आएंगे। How should society be organise, society को कैसे ऑर्गेनाइज करना चाहिए, हमें गवर्नमेंट की जरूरत क्यों है, ठीक है, कौन सा फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट सबसे बेस्ट होता है, ठीक है, क्या कानून बनाने से हमारे फ्रीडम के ऊपर कोई लिमिट लग जाती है, ठीक है, सिटीजन्स के लिए गवर्नमेंट को, स्टेट को क्या करना चाहिए, ठीक है, एज सिटीजन्स हमें एक दूसरे का कैसे ध्यान रखना चाहिए, ये सारे जो अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस हैं ये आपके दिमाग में आएँगे as we go through with this subject. ठीक है, Political Theory examines questions of this kind. ठीक है, तो ये जो अभी हमने क्वेश्चंस डिस्कस करे, इस टाइप के क्वेश्चंस Political Theory में हम लोग डिस्कस करते हैं। ठीक है, और साथ ही साथ हम कुछ वैल्यूज के बारे में भी पढ़ेंगे। ठीक है, फ्रीडम क्या होता है, फ्रीडम, इक्वालिटी क्या है, जस्टिस क्या है, तो इन टाइप के वैल्यूज को भी हम डिस्कस करते हैं Political Theory में। ठीक है, it also examines the extent to which freedom और equality are actually present. Political Theory में हम ये भी चेक करते हैं कि किस हद तक ये जो वैल्यूज हैं, फ्रीडम, इक्वालिटी, किस हद तक ये वैल्यूज हमें डेली लाइफ में देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, जैसे अभी मैं आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ, मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग इसका जवाब देना। ठीक है, हमारे संविधान में लिखा है, है ना, कि हम सारे लोग बराबर हैं, है ना, तो आप लोग मुझे जवाब देना कमेंट सेक्शन में, पूरे सेंटेंस के साथ जवाब देना। आपको क्या लगता है बच्चों, ठीक है, हमारे स्कूल में, शॉप में, गवर्नमेंट ऑफिसेज में, हर जगह इक्वालिटी मिल रही है क्या? सही में इंडिया में हंड्रेड परसेंट सबको इक्वालिटी मिल रही है क्या? ठीक है, क्या लगता है बताना। ठीक है, तो Political Theory में हम ये भी देखते हैं कि किस हद तक इन वैल्यूज को डेली लाइफ में प्रैक्टिस किया जा रहा है। In this chapter we will examine what is meant by politics. इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे कि होता क्या है पॉलिटिक्स। शब्द बहुत सुना है ना, हर जगह सुना है कि यहाँ पॉलिटिक्स चल रहा है, पॉलिटिक्स में ये हो गया, है ना। और मुझे लगता है कि आप लोगों को कहीं ना कहीं पॉलिटिक्स से लगाव होगा, तभी ये सब्जेक्ट चुना है, है ना। तो इस चैप्टर में आपको थोड़ा बहुत समझाया जाएगा, ऐसा नहीं है कि इसी चैप्टर में सब समझ जाओगे पॉलिटिक्स के बारे में, पर हाँ, we will introduce you to this concept कि पॉलिटिक्स होता क्या है, Political Theory क्या है और हमें क्या जरूरत है इस सब्जेक्ट को पढ़ने की। ठीक है, चलो शुरुआत करते हैं with this topic, what is politics, होता क्या है पॉलिटिक्स। ठीक है, तो वीडियो को जरा पॉज करो और अगेन मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। ठीक है, हालाँकि अभी हम इन डिटेल डिस्कस करेंगे पॉलिटिक्स क्या होता है, पर आप लोग वीडियो को पॉज करके कमेंट सेक्शन में पहले बताओ आपको क्या लगता है पॉलिटिक्स क्या होता है। ठीक है, फिर हम मैच करेंगे कि क्या आप लोगों के विचार और इस बुक की कहानी सिंक हो रही है या नहीं। ओके, चलो, तो what is politics. ठीक है, तो अलग-अलग इंसान से जब आप पूछोगे तो सब लोग अलग-अलग आंसर देंगे what is politics का। ठीक है, अब मान लो आप किसी बहुत ही अच्छे नेता के पास चले गए, किसी पॉलिटिकल लीडर के पास चले गए, आपने उनसे पूछा कि मैम या सर बताओ पॉलिटिक्स का क्या मतलब है, ठीक है। तो वो क्या कहेंगे कि बेटा हमारे लिए पॉलिटिकल, अ, हमारे लिए पॉलिटिक्स का मतलब है पब्लिक सर्विस, है ना, लोगों की सेवा करना, यही हमारे लिए पॉलिटिक्स है। हो सकता है वो ऐसा जवाब दे, है ना। अगर आप किसी और से जाकर, ठीक है, या अगर आप अपने घर में किसी से या स्कूल में किसी से पूछो कि यार बताना तुम्हारे लिए पॉलिटिक्स का क्या मतलब है, तो शायद वो क्या जवाब देंगे कि पॉलिटिक्स का मतलब होता है लोगों को मैनिपुलेट करना, ठीक है, अपने सेल्फ इंटरेस्ट के ऊपर काम करना, स्कैम करना। मे बी वो ऐसा जवाब दे, ठीक है, क्योंकि आपने देखा होगा ये वर्ड ना ऐसे भी यूज होता है, जैसे आप मान लो कि, अ, स्कूल में कोई एक ऐसा बच्चा है, ठीक है, जो, अ, क्या करता है, आप लोग जो भी करते हो क्लास में, ठीक है, वो सारी चीजें जाके टीचर को बता देता है, ठीक है। तो हम लोग क्या कह देते हैं कि ये बच्चा पॉलिटिक्स बहुत करता है, है ना। मे बी आपने फैमिली में सुना हो, अपने घर में किसी को बोलते हुए कि वो फैमिली मेंबर ना पॉलिटिक्स बहुत करता है या करती है, ठीक है। मे बी घर में झगड़े वगड़े मत करने लग जाना मेरा नाम लेके कि दीदी ने कहा था कि घर पे पॉलिटिक्स होती है, मे बी आप लोगों ने सुना हो ऐसा, है ना। तो कई बार हम पॉलिटिक्स को ऐसे लिंक कर लेते हैं कि पॉलिटिक्स का क्या मतलब है, किसी को मैनिपुलेट करना, अपने सेल्फ इंटरेस्ट के लिए कुछ करना, किसी को धोखा देना, स्कैम करना। <clears throat> तो हमें लगता है कई बार कि ये पॉलिटिक्स का मतलब होता है। और यहाँ पे एक इमेज दी गई है आपको बताने के लिए कि कैसे पॉलिटिक्स का मतलब, आ, लोग निकालते हैं, ओके। तो यहाँ पे आप देखोगे कि ये एक मदर है और फादर अपनी किसी मीटिंग में लगे हुए हैं, ठीक है। तो मदर क्या करती है, वो दरवाजा खोलती हैं, अचानक से एंट्री करती हैं और वो क्या कहती हैं फादर से, you must retire from politics at once, अभी के अभी पॉलिटिक्स में से अपनी जॉब छोड़ दो, रिटायर हो जाओ। Your activities are having bad influence on him, तुम्हारी एक्टिविटीज की वजह से हमारे बच्चे के ऊपर गलत प्रभाव पड़ रहा है। He thinks he can get away with lying and cheating, हमारे बच्चे को लगने लग गया है कि अगर मैं झूठ बोलूंगा, चीटिंग करूंगा तो मैं बच जाऊंगा। तो कहीं ना कहीं इस कार्टून से क्या बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो इंसान है ये पॉलिटिशियन है, ये लाए करते हैं, ये चीट करते हैं and he gets away with it, है ना, एंड ही इज फाइन। तो बच्चा भी वही देख के सीख रहा है कि अच्छा पापा करते हैं, मैं भी करके देख लेता हूँ, है ना। तो पॉलिटिक्स का एक ऐसा एक नेगेटिव सा भी इमेज है, ठीक है। तो ये पूरी कहानी सुनने के बाद आ, हम थोड़ा सा मतलब कंफ्लिक्टिंग सी इमेज क्रिएट हो रही है पॉलिटिक्स की, है ना। अब आपको समझ नहीं आ रहा कि पॉलिटिक्स अच्छी चीज है या मतलब नेगेटिव चीज है, क्या है पॉलिटिक्स, नहीं आ रहा समझ, है ना। तो उस कंफ्यूजन को दूर करते हैं, ठीक है। तो it is unfortunate that politics is now associated with self interest, ठीक है। ये बहुत ही सैड बात है, बहुत ही अनफॉर्चुनेट बात है कि धीरे-धीरे ऐसी सिचुएशन आ गई है कि हम लोग पॉलिटिक्स को किसी नेगेटिव चीज के साथ एसोसिएट करने लग गए हैं, ठीक है। हमें ये समझने की जरूरत है कि पॉलिटिक्स हमारे सोसाइटी का, हमारे सिस्टम का इंटीग्रल पार्ट है। पॉलिटिक्स के बिना हमारा ये जो पूरा सिस्टम है वो बिल्कुल काम नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो मतलब इट इज सैड कि हम लोग पॉलिटिक्स को नेगेटिव चीजों के साथ लिंक करने लग गए हैं। On the other hand politics एक ऐसी चीज है जिसके बिना हमारी कंट्री, हमारा सिस्टम नहीं चल पाएगा। <clears throat> तो गांधी जी ने एक बार कहा था, महात्मा गांधी जी ने एक बार कहा कि, मैं रीड कर रही हूँ, आप लोग सुनो क्या कहा उन्होंने। He once observed that politics envelops us like the coils of a snake and there is no other way out but to wrestle with it. Gandhi ji ने एक बार कहा था कि पॉलिटिक्स एक मतलब एक स्नेक की तरह है जिसने आपको कॉइल कर लिया, मतलब आपको जकड़ लिया, ठीक है। अब अगर आपको उस स्नेक को हटाना है तो क्या करना होगा, आपको उसके साथ रेसल करना ही पड़ेगा, है ना। चाहे आपको सांप अच्छे लगते हो बुरे लगते हो, अब आप उस सांप ने आपको पकड़ लिया तो आपको भी उसके साथ रेसल करना ही पड़ेगा। कोई भी सोसाइटी पॉलिटिक्स के बिना नहीं चल सकती, है ना। हर एक सोसाइटी में एक सिस्टम चाहिए होता है जिसके थ्रू हम लोग कलेक्टिवली डिसीजन मेकिंग कर पाए, और वो सिस्टम पॉलिटिक्स से ही मिलता है, ठीक है। तो अगर आपको लगता है कि पॉलिटिक्स खराब चीज है, ठीक है, जैसे आ, आप इसे ऐसे भी लिंक कर सकते हो, आपको लगता है कि पॉलिटिक्स तो कीचड़ की तरह, तो आपको उस कीचड़ में उतरना ही पड़ेगा, ठीक है। इंटीग्रल पार्ट है हमारे सोसाइटी का, हम उससे भाग नहीं सकते, ठीक है। We have to get involve in it, okay. A society that wants to sustain itself needs to take into account multiple need and interest of its member. कोई भी एक ऐसी सोसाइटी जो बहुत लंबे टाइम तक अपने आप को चलाना चाहती है, सस्टेन कराना चाहती है, उस सोसाइटी को बहुत सारे लोगों की जरूरतें, बहुत सारे लोगों की इंटरेस्ट के बारे में सुनना होगा। और ये करने का एक तरीका क्या है कि आप अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस बनाओ। <clears throat> तो हमने सोसाइटी में जो कुछ भी बनाया है, जैसे फैमिली, ट्राइब, जो भी हमारे इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस हैं, ये सब क्या है? ये एक तरीका है जिसके थ्रू हम लोग बहुत सारे लोगों के नीड्स एंड इंटरेस्ट को जनरेट करके एक जगह पर इकट्ठा कर पा रहे हैं, ठीक है। तो गवर्नमेंट भी क्या है? गवर्नमेंट भी एक इंस्टीट्यूट है जिसके थ्रू क्या हो रहा है, जिसके थ्रू हम लोगों के नीड्स एंड इंटरेस्ट को समझ पा रहे हैं, ठीक है। पर हमें दिमाग में ये नहीं बिठा लेना कि politics is just about government, ठीक है। दिमाग में ये कभी नहीं सोचना कि पॉलिटिक्स का मतलब है कि हमारी गवर्नमेंट क्या कर रही है, गवर्नमेंट के अफेयर्स को पॉलिटिक्स कहते हैं। नहीं, गवर्नमेंट जो भी करती है वो हमें ही तो इम्पैक्ट करते हैं ना, है ना। गवर्नमेंट के लोग जो भी करें, वो जो भी पॉलिसी बनाए, जो कुछ करें, अल्टीमेटली वो इफेक्ट किसे करेगा? हमें, जनता को, है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल <clears throat> गवर्नमेंट इकोनॉमिक पॉलिसी बनाती है, फॉरेन पॉलिसीज बनाती हैं, एजुकेशनल पॉलिसीज बनाती हैं। तो ये सारी पॉलिसीज, ठीक है, ओवरऑल ये पॉलिसीज हमारे लिए बनाई जाती हैं, ये हमें अफेक्ट करती हैं, ठीक है। If government in power allows any conflict to become violent, markets close, ठीक है। तो गवर्नमेंट जो भी करती है वो हमें इम्पैक्ट करेगा। फॉर एग्जाम्पल मान लो जो भी गवर्नमेंट पावर में है वो एक ऐसी टाइप की गवर्नमेंट है, मान लो किसी भी कंट्री में कोई एक ऐसी टाइप की गवर्नमेंट है जो करप्शन बहुत करती है, जो वायलेंस को प्रमोट कर रही है, तो ऐसे में क्या होगा, अगर वायलेंस प्रमोट हो रहा है तो क्या होगा, शॉप बंद हो जाएंगे, स्कूल बंद हो जाएंगे, हमारे डेली लाइफ एक्टिविटीज बंद हो जाएंगे, हमारे लिए पढ़ाई, हेल्थ, ऐसी बेसिक चीज़ों को एक्सेस करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, आप सिलेबस कंप्लीट नहीं कर पाओगे। अब अगर स्कूल नहीं जा पा रहे तो इधर उधर पैसे देने पड़ेंगे, कोचिंग, ट्यूशन, यहाँ वहाँ जाना पड़ेगा, ठीक है। तो ओवरऑल अगर गवर्नमेंट अच्छी पॉलिसीज नहीं बनाएगी तो हमें नुकसान होगा। ऑन the other hand अगर गवर्नमेंट बढ़िया बढ़िया पॉलिसी लेकर आए, हम्म, अगर गवर्नमेंट लिटरेसी के लिए, एम्प्लॉयमेंट के लिए, ठीक है, बहुत अच्छे अच्छे स्कूल्स ले आए, अच्छी अच्छी पॉलिसीज ले आए, तो भी किसको फायदा होगा, हमें फायदा होगा, ठीक है। तो since the actions of government affect us deeply, we take lively interest in what government do, ठीक है। तो गवर्नमेंट के लोग जो भी करते हैं उसका असर हमारे ऊपर पड़ता है, इसीलिए हम लोग इतना डीपली इन्वेस्टेड रहते हैं कि गवर्नमेंट क्या कर रही है। आप लोगों ने देखा होगा ना घर पे जैसे आ, पापा लोग और मम्मी लोग बहुत बात करते रहते हैं ना कि हमारी गवर्नमेंट ये कर रही है, वो कर रही है। क्यों, हमें क्या लेना देना गवर्नमेंट क्या कर रही है? हम इतने इंटरेस्टेड इसीलिए हैं गवर्नमेंट को लेकर क्योंकि गवर्नमेंट जो कुछ भी कर रही है अल्टीमेटली वो हमें ही अफेक्ट करेगा, ठीक है। हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर हमें लगता है कि गवर्नमेंट कुछ गलत कर रही है या अगर हमें लगता है कि हम गवर्नमेंट को कोई आइडिया देना चाहते हैं, तो हम एसोसिएशंस बना सकते हैं, हम कैंपेन्स रन कर सकते हैं, है ना, हम पीसफुल स्ट्राइक्स कर सकते हैं, हम लोग नेगोशिएट कर सकते हैं और गवर्नमेंट को बता सकते हैं कि हमारे गोल्स क्या हैं, है ना। टू सम अप, ठीक है, तो अगर हम इस टॉपिक को कंक्लूड करें तो पॉलिटिक्स क्या है? It arises from the fact that we have different vision of what is just and desirable for us, ठीक है। तो पॉलिटिक्स क्या है? पॉलिटिक्स का कोर मतलब ये है कि हम सारे लोगों का अलग विजन है, है ना। हम सारे लोगों के लिए जस्ट और डिजायरेबल सोसाइटी का मतलब अलग है, तो हम सब लोगों के लिए पॉलिटिक्स का मतलब भी अलग हो सकता है, ठीक है। जैसे अगर आप मेरे से पूछोगे कि दीदी बताओ जस्ट और डिजायरेबल सोसाइटी क्या है, तो मैं कहूंगी कि अगर सारे बच्चों, बच्चे अच्छे से पढ़ाई कर पाए वो है मेरे लिए जस्ट एंड डिजायरेबल।
अगर आप किसी और से पूछोगे कि बताओ आपके लिए जस्ट एंड डिजायरेबल सोसाइटी क्या है, मे बी वो कहेंगे कि हमारे लिए जस्ट एंड डिजायरेबल सोसाइटी ये है कि गवर्नमेंट सारे लोगों को हेल्थ प्रोवाइड कर पाए, है ना। तो सब लोगों के लिए पॉलिटिक्स का कोर मीनिंग थोड़ा अलग हो सकता है, ठीक है। पर हाँ, पॉलिटिक्स में मल्टीपल नेगोशिएशन होती है, हम लोग कॉन्स्टेंटली बातचीत करते हैं, डिबेट करते हैं, डिस्कशन करते हैं और कलेक्टिव डिसीजन लेते हैं कि कंट्री के लिए क्या सही है या फिर क्या गलत है, ठीक है। At one level it involves what government governments do and how they relate to the aspiration of the people, ठीक है। तो पॉलिटिक्स के एक लेवल में तो हम ये समझते हैं कि गवर्नमेंट क्या कर रही है, ठीक है। अनदर लेवल, पॉलिटिक्स के अनदर लेवल में क्या करते हैं, it involves how we struggle, ठीक है। तो पॉलिटिक्स का एक भाग तो ये है कि गवर्नमेंट क्या कर रही है, दूसरा भाग क्या है पॉलिटिक्स का कि हम क्या कर रहे हैं, हम कैसे गवर्नमेंट के अलग-अलग प्रोसीजर्स में पार्ट ले रहे हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा, what do we study in political theory, ठीक है। Political Theory ये जो हमारा प्यारा सा सब्जेक्ट है, इसमें हम पढ़ते क्या हैं, ठीक है। तो वी स्टडी अबाउट मूवमेंट्स, <clears throat> अलग-अलग मूवमेंट्स के बारे में पढ़ते हैं, हम पढ़ते हैं डेवलपमेंट के बारे में और हम पढ़ते हैं चेंज के बारे में, ठीक है। तो अगर आप अपने आसपास देखोगे तो आपको क्या दिखेगा, आपको मूवमेंट दिखेगा कि लोग अलग-अलग मूवमेंट कर रहे हैं, हमें दिखेगा कि हर जगह अलग-अलग डेवलपमेंट चल रहा है, है ना। और आपको दिखेगा कि चीजें कॉन्स्टेंटली चेंज होती ही रहती हैं, ठीक है। अब ये जो चीजें हैं मूवमेंट, डेवलपमेंट, चेंज, इन तीनों के पीछे कोई ना कोई प्रिंसिपल होता है, कोई ना कोई वैल्यू होता है, जैसे कि डेमोक्रेसी, फ्रीडम या इक्वालिटी, है ना। तो Political Theory में हम इन चीजों के बारे में, मूवमेंट, डेवलपमेंट और चेंज के बारे में तो पढ़ते ही हैं, साथ ही साथ इनके पीछे जो आइडियाज होते हैं, जो प्रिंसिपल्स होते हैं, जैसे कि डेमोक्रेसी, फ्रीडम और इक्वालिटी, इन प्रिंसिपल्स के बारे में भी पढ़ते हैं, ठीक है। अलग-अलग कंट्रीज ने इन वैल्यूज को अलग-अलग तरीके से प्रोटेक्ट करने की कोशिश करी है। जैसे अमेरिका के लोगों ने क्या करा, उन्होंने अपना संविधान बना लिया उन वैल्यूज को प्रोटेक्ट करने के लिए। हम इंडियंस ने क्या करा, हमने अपना संविधान बना लिया, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन बना लिया इन वैल्यूज को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। पर ये जो सारी वैल्यूज है ना, जो हमने अपने संविधान में इतने ध्यान से लिखी हैं, ये सारी values they did not emerge overnight. ऐसा नहीं हुआ कि एक रात के अंदर अचानक से ये सारी वैल्यूज आ गई। हमने बहुत ज्यादा मतलब संघर्ष करा, ठीक है। ओवर टाइम अलग-अलग लोग आए, उन्होंने इन आइडियाज के ऊपर डिबेट करा, सोचा, डिस्कशन करा एंड धीरे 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 हमें समझ आया कि अच्छा इस वैल्यू का ये मतलब है, ठीक है। तो अलग-अलग लोग जैसे कि कौटिल्य, एरिस्टोटल, ठीक है, Rousseau, Karl Marx, Gandhi ji, doctor B R Ambedkar, ऐसे और बहुत सारे लोग आए जिन्होंने ओवर टाइम कुछ कुछ बोला, कुछ कुछ सोचा एंड इन आइडियाज को और फॉर्म करा, ठीक है। हमें लगता है कि जो Political Theory है ये सब बहुत रीसेंट चीजें हैं, है ना। ऐसा मे भी लगता होगा आप लोगों को कि मोनार्की अच्छा है, डेमोक्रेसी अच्छा है, इन दोनों में से बेटर कौन सा है, ये सब तो आजकल के टाइम पे हम डिस्कस करते हैं, है ना। ऐसा बिल्कुल नहीं है। फिफ्थ सेंचुरी के आसपास, फिफ्थ सेंचुरी बीसी के आसपास प्लेटो और अरिस्टोटल अपने बच्चों के साथ, बच्चों के साथ मतलब स्टूडेंट्स के साथ ये डिस्कस करते थे कि बताओ मोनार्की अच्छा है या डेमोक्रेसी अच्छा है। तो आजकल के टाइम पे हम जो डिबेट्स करते हैं, ये डिबेट्स बहुत लंबे टाइम से चलती हुई आ रही हैं, ठीक है। तो ये सारे लोग कुछ ना कुछ कह के गए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हमें लगा और धीरे-धीरे ये हमारे वैल्यूज में एडअप होता गया। जैसे कि अगर हम रूसो की बात करें तो इन्होंने क्या आर्ग्यू करा, first argued for freedom as a fundamental right of humankind. इन्होंने सबसे पहले ये बात करी कि फ्रीडम, आजादी तो हमारा फंडामेंटल राइट होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट कार्ल मार्क्स आए। कार्ल मार्क्स ने क्या कहा कि इक्वालिटी बहुत ज्यादा जरूरी है जब भी हम फ्रीडम की बात करते हैं, ठीक है। तो ये तो मतलब बाहर के लोग हो गए। अगर आप इंडिया में आ जाओ, इंडिया में हमारे लोगों ने कुछ कहा क्या, गांधी जी ने, ठीक है, गांधी जी ने फ्रीडम और स्वराज के बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें करी। उन्होंने किताब लिखी थी हिंद स्वराज। तो इस बुक में इन्होंने बहुत अच्छी अच्छी बातें करी। इसमें इन्होंने कहा था आ, कि ब्रिटिशर्स इंडिया में इतने टाइम तक इसीलिए स्ट्रांगली कब्जा कर रहे हैं क्योंकि हम उनके साथ कॉपरेट करते रहते हैं, है ना। तो इन्होंने फ्रीडम, स्वराज, इन सारी चीजों के बारे में अपनी किताब हिंद स्वराज में लिखा। डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी ने शेड्यूल कास्ट के बारे में बहुत कुछ कहा, है ना, कि इन्हें माइनॉरिटी कंसिडर करो, इनको स्पेशल प्रोटेक्शन दो। तो ये सारी चीजें डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने कही, ठीक है। तो ऐसे अलग-अलग थिंकर्स आए, इन्होंने कुछ कुछ कहा एंड फिर हमें समझ आया कि अच्छा वैल्यूज, प्रिंसिपल्स ये सब क्या है, और धीरे-धीरे लोगों ने इसे अपने संविधान में ऐड करना स्टार्ट करा। ओके, चलो तो अब इन लोगों की कुछ फोटोज देख लेते हैं। I understand इनमें से काफी सारे ऐसे नाम हैं जो आप पहली बार सुन रहे होगे एंड आप थोड़ा मतलब विजुअलाइज नहीं कर पा रहे होगे, तो तुम्हें, तो मैं थोड़ी सी इमेजेस भी लाई हूँ, ठीक है। तो ये प्लेटो एंड, एंड एरिस्टोटल हैं, ठीक है, ये रूसो हैं, ये कार्ल मार्क्स हैं <clears throat> और ये तो अपने गांधी जी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ठीक है। चलो, तो political theory deals with ideas and principles that shape our constitution. Political theory क्या है? It deals with principles and ideas जो कि हमारे संविधान को शेप देते हैं, ठीक है। तो Political Theory में हम इन आइडियाज को और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। फ्रीडम क्या है, इक्वालिटी क्या है, जस्टिस क्या है, डेमोक्रेसी, सेक्युलरिज्म, ये सारी चीजें क्या हैं, हम ये समझने की कोशिश करते हैं। और आप समझोगे भी, अभी तो पहला चैप्टर है, बेसिक इंट्रोडक्शन है ये, सिर्फ आपको बताया जा रहा है कि है क्या Political Theory, है ना। अभी जैसे जैसे आप आगे जाओगे आप इन सारी चीजों के बारे में एक एक करके पढ़ोगे इन डिटेल, ठीक है। साथ ही साथ rule of law, separation of power, judicial review, इन सारे कॉन्सेप्ट्स का क्या मतलब है ये भी समझना Political Theory के अंडर आ जाता है, ठीक है।
This is done by examining the arguments advanced by different thinkers. हम पढ़ते कैसे हैं Political Theory को? ठीक है, हम अलग-अलग थिंकर्स क्या आर्ग्यूमेंट करके गए, क्या बोल के गए, हम ये सब समझते हैं। साथ ही साथ हम करंट पॉलिटिकल ट्रेंड्स के साथ भी रिलेट करते हुए चलते हैं। जैसे अभी फिलहाल आप लोगों ने न्यूज में बहुत ज्यादा सुना होगा कि क्या इंडिया में सही में सेक्युलरिज्म है, है ना। तो हम करंट पॉलिटिकल ट्रेंड्स के साथ टॉपिक्स को रिलेट करते हुए पढ़ते हैं कि इंडिया में ये वैल्यूज चल भी रहे हैं या नहीं। ठीक है, अब आप लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि दीदी is this all still relevant for us, है ना। ये सारी तो ऐसी चीजें लग रही हैं जो मतलब किसी ऐसे कंट्री के लोगों को पढ़ना चाहिए जहां आजादी नहीं है, इक्वालिटी नहीं है, कुछ नहीं है, है ना। अब तो हमें आजादी मिल गई, अब तो हम बढ़िया कर रहे हैं, we are already a democracy, तो अब हमें ये सारी चीजें पढ़ने की क्या जरूरत है। ठीक है, तो इसका मैं आपको जवाब देती हूँ। ठीक है, तो हमने अपने संविधान में तो सब कुछ लिख दिया, सब कुछ बढ़िया बढ़िया लिख दिया है ना, कि हमें इक्वालिटी चाहिए और हमें फ्रीडम चाहिए, ये सारी चीजें इंडिया में होनी चाहिए, सब बढ़िया बढ़िया लिख दिया है संविधान में। पर मैंने क्लास की शुरुआत में आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि क्या आपको जेन्युइनली लगता है कि इंडिया में ये सब है, हंड्रेड परसेंट है? ठीक है, तो हो भी सकता है कि कुछ स्पेयर्स में ये सारी चीजें चल रही हों, पर इकोनॉमिक स्पेयर, सोशल स्पेयर, कहीं ना कहीं ये सारी चीजें अभी भी मिसिंग हैं। ठीक है, तो जैसे अगर हम स्कूल की बात करें तो जैसे आप लोग प्रिविलेज्ड हो, आप लोग स्कूल जा रहे हो, आप लोग ब्लेस्ड हो, आप पढ़ाई कर पा रहे हो, है ना। कुछ नहीं आता समझ तो भी आप यहाँ आके समझ पाते हो, है ना, तो आप लोग ब्लेस्ड हो। पर अगर आप पूरे इंडिया के बारे में सोचो तो सब लोगों के पास ये प्रिविलेज है क्या? पूरे इंडिया में सारे बच्चे आपकी तरह बढ़िया तरीके से पढ़ पा रहे होंगे क्या? ठीक है, तो आज के टाइम पर भी ये सारे आइडियाज जरूरी हैं क्योंकि कहीं ना कहीं ये हमारे सोसाइटी में अब भी मिसिंग है। ठीक है, next, <clears throat> though freedom is guaranteed in our constitution, we encounter new interpretations. ठीक है, जैसे जैसे हम संविधान को पढ़ते हैं, जैसे जैसे हम फ्रीडम के बारे में पढ़ते हैं संविधान में, क्या होता है, हम नए नए इंटरप्रिटेशंस को समझते जाते हैं, हम नई तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन को समझते रहते हैं। आप इसे ऐसा समझो, it is a bit like playing a game. ठीक है, ये गेम खेलने की तरह है। जैसे मान लो हम कोई चेस का गेम खेल रहे हैं और मान लो आपको चेस नहीं आता, ठीक है, तो क्या होगा, आप धीरे-धीरे सीखोगे चेस, है ना। आप पहली बार गेम खेलोगे मे बी आप हार जाओगे, है ना। दूसरी बार खेलोगे आपको धीरे-धीरे और समझ आएगा कि अच्छा रानी ऐसे ऐसे कहीं भी, भी चल लेती है, बहुत बढ़िया, है ना। तीसरी बार खेलोगे आपको और समझ आएगा। तो गेम्स के साथ क्या होता है, जैसे जैसे हम खेलते हैं हम और नई नई चीजें सीखते जाते हैं। सेम हमारे संविधान के साथ है, जैसे जैसे हम अपने कॉन्स्टिट्यूशन को और प्रैक्टिस करते हैं हम संविधान के बारे में और भी बहुत कुछ, बहुत सारी चीजें सीखते जाते हैं।
ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हमारे संविधान के जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनको हमने अमेंड करा है, एक्सपैंड करा है, क्योंकि विद टाइम हमें लगा चीजें बदल रही हैं तो हमको भी बदलना होगा, ठीक है। Thirdly our world is changing, ठीक है, ये सेकेंड पॉइंट के साथ हल्का सा लिंक्ड है। थर्डली, कुछ भी हमारे वर्ल्ड में कुछ भी स्टैटिक नहीं है। स्टैटिक मतलब एकदम स्टिल नहीं है, चीजें कॉन्स्टेंटली बदलती रहती हैं, तो हमें भी टाइम के साथ बदलना होगा। हम ऐसे खाली नहीं बैठ सकते कि नहीं नहीं डेमोक्रेसी आ गई अब तो हमें कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। नहीं, वर्ल्ड इज स्टिल चेंजिंग, ठीक है, तो हमें भी दुनिया के साथ बदलना होगा, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आज के टाइम पे टेक्नोलॉजी ने सब कुछ बहुत आसान कर दिया है ना। इनफैक्ट अगर टेक्नोलॉजी नहीं होती तो हम लोग ऐसे पढ़ाई भी नहीं कर पा रहे होते, है ना। पर at the same time we also need to understand, same at the same time हमें ये भी समझने की जरूरत है कि टेक्नोलॉजी से बहुत ज्यादा खतरा भी है, ठीक है। जो टेररिस्ट हैं, जो क्रिमिनल्स हैं, उनके लिए भी टेक्नोलॉजी बहुत हेल्प कर रही है, है ना। तो ऐसे में हमारे दिमाग में क्वेश्चन आते हैं कि क्या गवर्नमेंट को हमारे प्राइवेट ईमेल्स पढ़ने चाहिए, ठीक है, क्योंकि हो सकता है कुछ लोगों के प्राइवेट ईमेल्स को पढ़ने से वो टेररिस्ट को ट्रैक डाउन कर पाए, है ना। तो how much regulation is justified, पर हम लोगों की भी कुछ प्रिवेसी है, है ना। तो गवर्नमेंट को किस हद तक हम लोगों का प्राइवेट बातचीत ये सब देखना चाहिए, ठीक है। तो इन सारी चीजों के बारे में सोचना ही पॉलिटिकल थियरी होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट टॉपिक क्या है, putting political theory to practice. Political theory जो सब्जेक्ट है, पुटिंग इट इनटू प्रैक्टिस, ठीक है। तो पॉलिटिकल थियरिस्ट, अगर आप किसी भी पॉलिटिकल थियरिस्ट से पूछोगे कि फ्रीडम या इक्वालिटी का क्या मतलब है, तो सब लोग अलग-अलग जवाब देंगे, ठीक है। अगर आप किसी सोशल साइंस के टीचर से भी पूछोगे कि बताओ इक्वालिटी का क्या मतलब है, तो हो सकता है मैं कुछ और जवाब दूं, ठीक है। अगर आप किसी और से जाके पूछते हो, ठीक है, मान लो आपने PRanay भैया से जाके पूछ लिया कि PRanay भैया आप बताओ इक्वालिटी का क्या मतलब है, PRanay भैया कुछ और जवाब देंगे। अब इसका मतलब ये नहीं है कि हम दोनों कोई जवाब नहीं आता, इसका मतलब ये है कि इक्वालिटी एक ऐसा शब्द है जिसकी डेफिनेशन सबके लिए अलग हो सकती है, ठीक है। तो हमारे जो पॉलिटिकल थियरिस्ट हैं, आप अलग-अलग लोगों से जाके पूछो, वो अलग-अलग जवाब देंगे कि इक्वालिटी का मतलब क्या है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मे बी मेरे लिए इक्वालिटी का मतलब होगा कि सारे बच्चे आराम से आके इक्वल तरीके से पढ़ाई कर पाए, ठीक है। किसी को भी इंडिया में ऐसा ना लगे कि मैं रह गया, मुझे कोई सपोर्ट नहीं कर रहा पढ़ाई करने के लिए, ठीक है। मे बी मेरे लिए इक्वालिटी का मतलब ये हो, ठीक है। मान लो मैंने आपसे पूछा कि आप बताओ इक्वालिटी का क्या मतलब है, आपने बोला कि दीदी मेरे लिए इक्वालिटी का मतलब ये होगा कि मेरे घर में एक बड़ा भाई है, जिस दिन मेरे बड़े भाई और मुझको दोनों को सेम ट्रीटमेंट मिलेगी घर पे, मैं तो मान लूंगी इक्वालिटी है। तो हम दोनों की डेफिनेशन अलग हो गई इक्वालिटी की, है ना। तो पॉलिटिकल थियरी में ये चलता है, ठीक है, चीजों की डाइवर्स डेफिनेशन होना इज फाइन, ठीक है। तो इस चैप्टर में आपको कुछ रटना नहीं, आपको बस समझना है, क्योंकि हम लोगों की अलग-अलग सोच है, अलग-अलग विचार हैं कि इक्वालिटी क्या है, जस्टिस क्या है, and it is completely fine, ठीक है। मैथ्स जैसे सब्जेक्ट में क्या होता है, डेफिनेशन फिक्स्ड होती है, है ना। अगर आप किसी से जाके पूछो कि ट्रायंगल क्या है तो वो फिक्स्ड आंसर बताएंगे, ठीक है, वो अपने हिसाब से डेफिनेशन नहीं बदल सकते। पर हमारे सब्जेक्ट में ऐसा नहीं है, हमारे सब्जेक्ट में हम अपनी डेफिनेशन अपने हिसाब से बदल सकते हैं। तो बताओ कौन सा सब्जेक्ट बढ़िया हुआ? <laughs> ठीक है, तो इसीलिए ना वैसे लिबरल आर्ट्स भी कहा जाता है हमारे सब्जेक्ट को, ठीक है। लिबरल आर्ट, लिबरल वर्ड का क्या मतलब है कि हमारे पास छूट है, फ्रीडम है, है ना। तो लिबरल आर्ट्स मतलब खुली छूट दे रहे हैं तुम्हें, सोचो, ठीक है, इक्वालिटी फ्रीडम क्या है सोचो, अपने हिसाब से कोई मतलब निकालो इसका, ठीक है। This is because terms like equality concern our relationships with other human beings, ठीक है। कारण क्या है इसका कि सब लोग अलग-अलग डेफिनेशन दे रहे हैं, क्योंकि इक्वालिटी जैसे वर्ड्स ना ये ह्यूमन बींग्स के रिलेशनशिप्स के साथ लिंक्ड होते हैं, और जहां पे इंसान आ जाते हैं ना वहां पे चीजें हमेशा बदलती रहती हैं, ठीक है। ट्रायंगल एक इंसान नहीं है, उसकी डेफिनेशन कभी नहीं बदलेगी, पर इक्वालिटी का जो रियल मीनिंग है वो ह्यूमन बींग्स के साथ लिंक्ड है, और हम लोग तो बदलते ही रहते हैं, तो इसलिए इक्वालिटी का मतलब भी बदलता रहता है, ठीक है। So at the same time if there are separate counters, अच्छा ये एक एग्जाम्पल है, मैं आपको समझाती हूँ कि इक्वालिटी का मतलब हमारे लिए कैसे बदल जाता है, है ना। मान लो हम एक शॉप पे गए और हम सारे लोग सीधे लाइन में लगे हुए हैं, ठीक है। तो क्या हुआ, एक इंसान आया, ठीक है, उसने, आ, उसने कहा, उसने कुछ नहीं कहा, ठीक है, वो सीधा मे-, मेरे आगे आके खड़ा हो गया लाइन में, ठीक है। तो ऐसे में क्या होगा, हम सबको बुरा लगेगा ना कि हम सारे ह्यूमैनिटीज वाले साथ में गए थे शॉपिंग करने के लिए, दीदी लाइन में लगी हुई थी, कोई इंसान सामने आके खड़ा हो गया और दीदी बेचारी कुछ कह भी नहीं रही उस इंसान को। मन ही मन दीदी बहुत गुस्सा है, ठीक है, मन ही मन उनका मतलब दिल टूट गया कि यार ऐसे कैसे लाइन में आ गए तुम, पर दीदी ने कुछ कहा नहीं है, ठीक है, तो हमें बहुत बुरा लगेगा, ठीक है। ऑन the other hand क्या हुआ, मान लो कि कोई एक पर्सन आए, वो बहुत ओल्ड है, ठीक है, बहुत ओल्ड है, अच्छे से चल भी नहीं पा रहे, व्हील चेयर पर है, तो वो आए काउंटर पे, तो उनके लिए अलग सी लाइन बन गई, ठीक है, वो हमारे लाइन में खड़े नहीं हुए, वो अलग से आए, उन्होंने बिलिंग कराई, वो चले गए, तो वो हमें बुरा नहीं लगेगा, है ना। उन जब वो आके लाइन तोड़ के अपनी बिलिंग करा के जाएंगे हमें बुरा नहीं लगेगा, पर जब कोई रैंडम एकदम प्रॉपर हेल्दी आदमी हम हमारे आगे आके खड़ा हो जाएगा तब हमें बुरा लगेगा। तो ऐसे में क्या हुआ, हमारे लिए इक्वालिटी का जो कॉन्सेप्ट है वो बदल गया, है ना। एक तरफ क्या है, एक आदमी आके सामने खड़ा हो रहा है, हम बहुत गुस्सा हो रहे हैं, दूसरी तरफ कोई और आदमी आके बिलिंग पहले करा के जा रहा है तो वी आर कंप्लीटली फाइन। क्यों? बिकॉज वी अंडरस्टैंड कि उस पर्सन की सिचुएशन अलग है, है ना। तो जहां पर ह्यूमन कॉन्सेप्ट आ जाता है ना, वहां पे चीजें बदलने लगती हैं, ठीक है। ऐसा ट्रायंगल के साथ नहीं होता, ठीक है, ट्रायंगल की डेफिनेशन कभी नहीं बदलेगी, ओके। चलो, ठीक है, तो even though Indian constitution guarantees the right to primary education for all, this right remains formal. ठीक है, तो काफी सारी चीजें हमारे संविधान में ऐसी हैं जो फॉर्मल हैं। ठीक है, जैसे अगर मैं गर्ल स्टूडेंट्स के बारे में बात करूँ तो बहुत सारी लड़कियाँ हैं जो पढ़ाई नहीं कर पाती हैं। ठीक है, क्यों नहीं कर पाती? क्योंकि उन्हें घर से ही कोई सपोर्ट नहीं मिलता। घर के जो लोग होते हैं वही उनसे बोल देते हैं कि तुम मत पढ़ो, तुम घर पे रहो, है ना। तो ऐसे में क्या है, हमारे पास जो हक है जो कि हमारे संविधान में दिया गया है कि right to primary education for all, ये सिर्फ फॉर्मल हो गया, असलियत में किसी को ये हक मिल नहीं रहा है, है ना। So the reason we have many definition is because meaning of equality is dependent on the context. ठीक है, तो ओवरऑल ये सारे एग्जाम्पल से हम आपको ये समझाने की कोशिश कर रहे थे कि इक्वालिटी जैसे वर्ड्स के अलग-अलग डेफिनेशंस क्यों हैं, क्योंकि इक्वालिटी का मतलब बदलता रहता है। ठीक है, इक्वालिटी का मतलब कंटेक्स्ट देखकर बदलता रहता है। ठीक है, जो हमारे पॉलिटिकल थियरिस्ट हैं वो इस चीज को क्लैरिफाई करने की कोशिश करते हैं कि इन कॉन्सेप्ट्स का क्या मतलब है एंड ऑर्डिनरी लाइफ में हम इन कॉन्सेप्ट्स को कहाँ कहाँ देखते हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा why should we study political theory. क्या जरूरत है हमें Political Theory को पढ़ने की। ठीक है, तो एज हाई स्कूल स्टूडेंट्स, अभी तो आप लोग स्कूल स्टूडेंट्स हो, पर आप लोग जैसे जैसे बड़े होगे, अभी आपने ह्यूमैनिटीज कुछ सोच के लिया होगा ना, तो मोस्ट ऑफ यू आप लोग ऐसे ही फील्ड में जाओगे जैसे ब्यूरोक्रेट बन गए। ठीक है, आप में से काफी सारे बच्चे आईएएस बनेंगे। ठीक है, तो याद रख लेना तब मुझे, ठीक है, कहीं भूल जाओ। ओके, लॉयर्स बनोगे आप लोग, जर्नलिस्ट बनोगे, है ना, कितनी तो अमेजिंग अमेजिंग चीजें करोगे यार तुम लोग, है ना। तो उस टाइम पे तुम्हें ये चीजें काम आएँगी। जब तुम एक ब्यूरोक्रेट होगे, जब तुम एक लॉयर होगे, उस टाइम पे तुम्हें पता होना चाहिए कि इक्वालिटी क्या है, फ्रीडम क्या है, जस्टिस क्या है। तुम्हारे दिमाग में हल्का सा भी डाउट नहीं होना चाहिए। ठीक है, तब याद आना चाहिए कि हाँ दीदी कुछ कह रही थी एक क्लास में। ठीक है, तो ताकि वो कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो, इसीलिए ये सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये वैसे तो इक्वालिटी जैसी चीजें ना, मतलब मुझे लगता है कि ये कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो हर बच्चे को पढ़ना चाहिए। ठीक है, अगर आप साइंस स्टूडेंट हो, कॉमर्स स्टूडेंट हो, ये तो कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो सबको पता होने चाहिए। ठीक है, तो आप लोग बड़े होके बहुत अमेजिंग, बहुत कूल कूल चीजें करोगे। ठीक है, आप ब्यूरोक्रेट्स बनोगे, लॉयर बनोगे, जर्नलिस्ट बनोगे, और भी बहुत कुछ करोगे। हमने करियर ऑप्शंस में पढ़ ही रखा है। अगर आपको नहीं पता है कि क्या करना है तो एक वीडियो है हमारी इसी चैनल पे करियर ऑप्शन से रिलेटेड, वो देख लेना, आपको थोड़ा आइडिया मिलेगा। तो उस टाइम पे आपको पता होना चाहिए कि ये सब क्या है, फ्रीडम क्या है, इक्वालिटी क्या है, एकदम क्रिस्टल क्लियर इमेज होनी चाहिए आपके दिमाग में कि आपके लिए इक्वालिटी क्या है, इसीलिए आपको ये पढ़ाया जा रहा है। सेकेंडली, ठीक है, मान लो, ठीक है, अगर हम इन प्रोफेशनल पॉइंट ऑफ व्यू को अगर हम साइड में रखें तो हम सारे लोग सिटीजन तो है ना इंडिया के, है ना, हम लोग अच्छे सिटीजन तो हैं, तो एज गुड सिटीजन्स भी हमें ये सब पता होना चाहिए। ठीक है, मान लो आईएएस लॉयर ये सब नहीं बनना हमें, तो और कुछ नहीं तो इंडिया के सिटीजन तो हैं, तो अच्छे सिटीजन होने के नाते हमें ये सारी चीजें पता होनी चाहिए। ठीक है, जैसे हमारे बुक में एक बहुत ही प्यारा सा एग्जाम्पल दे रखा है म्यूजिक कॉन्सर्ट का। ठीक है, तो म्यूजिक कॉन्सर्ट की तरह ही है हमारे गवर्नमेंट का सिस्टम। ठीक है, एक म्यूजिक कॉन्सर्ट में क्या होता है, जो बैंड के लोग आए होते हैं वो गाना बजाते हैं, हमें अच्छा लगता है तो हम चीयर करते हैं, हमें अच्छा नहीं लगता तो हम रिएक्ट नहीं करते, है ना। अगर वो हमसे पूछते हैं कि बताओ कौन सा गाना अगला बजाएं, तो हम उन्हें फीडबैक देते हैं। ऐसा ही गवर्नमेंट में भी होना चाहिए। गवर्नमेंट अगर कुछ अच्छा कर रही है खुश रहो, अप्रिशिएट करो। गवर्नमेंट कुछ बुरा कर रही है तो उनकी गलतियां निकालो। गवर्नमेंट कोई सजेशन मांग रही है तो उन्हें सजेशन दो। ठीक है, तो सेकेंडली हम सारे लोग सिटीजन्स हैं, हमारे पास अलग-अलग राइट्स हैं, जैसे कि right to vote, and in rights को यूज करने के लिए हमारे पास बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है, इसीलिए भी ये सब्जेक्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। Thirdly, freedom, equality and secularism are not abstract issues in our life. We daily encounter discrimination. ठीक है, फ्रीडम, इक्वालिटी, सेक्युलरिज्म ऐसा नहीं है कि हमारा कोई लेना देना नहीं है इन टॉपिक से, हम डेली लाइफ में देखते हैं यार इन सारी चीजों को, है ना। ये बुक जब तक खत्म होगी ना, in fact I feel like इसी चैप्टर से आपको शुरुआत कर लेनी चाहिए। हर एक चीज को क्वेश्चन करो, ठीक है। आपको अपने लाइफ में जो कुछ भी दिख रहा है आसपास, ठीक है, जैसा आपको दिख रहा है कि आपके घर में एक छोटी बहन है, मे बी उसके साथ थोड़ी बहुत भेदभाव की जा रही है, तो क्वेश्चन करो कि ऐसा क्यों हो रहा है सोसाइटी में, ठीक है। तो फ्रीडम, इक्वालिटी, सेक्युलरिज्म, ये सब कोई एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज नहीं है। ऐसा नहीं है कि हमारा कोई लेना देना नहीं है इन आइडियाज से। ये ऐसे आइडियाज हैं जो कि हमें डेली लाइफ में दिखते हैं, स्कूल में, कॉलेज में, शॉपिंग मॉल में, ऑफिस में, अपने फैमिली के अंदर भी, ठीक है। तो इसीलिए हमें इन सारे चीजों के बारे में पता होना चाहिए। नेक्स्ट, एज स्टूडेंट्स हम में से काफी सारे लोगों को डिबेट करना अच्छा लगता होगा। मुझे तो बहुत अच्छा लगता था जब मैं स्टूडेंट थी, ठीक है। तो हम में से काफी सारे बच्चों को, आपको भी डिबेट करना बहुत अच्छा लगता होगा। एलोक्यूशन मतलब आ, एक टॉपिक पकड़ा देते हैं, उसके ऊपर स्पीच देना, ये सब करना आपको अच्छा लगता होगा, ठीक है। हम, हम लोगों के अंदर ओपिनियन होता है कि कौन सी चीज़ सही है, कौन सी चीज़ गलत है, ठीक है, कौन सी चीज़ जस्ट है, कौन सी चीज़ अनजस्ट है, ठीक है, कौन सी चीज़ रीजनेबल है, कौन सी चीज़ रीजनेबल नहीं है। तो डिबेट करने के लिए भी ना नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। कुछ भी जाके स्टेज में उल्टा सीधा तो बोल के नहीं आ सकते ना, तो ताकि we can argue in an informed matter, ठीक है, so that we can argue in an informed manner.
ठीक है, तो ताकि हम लोग आर्ग्यू भी करें तो भी दिमाग के साथ करें, सही कंटेक्स्ट में आर्ग्यू करें, उसके लिए भी हमें ये सारी बेसिक नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है, and for the sake of common interest, common interest के सेक के लिए भी हमारे लिए ये सब्जेक्ट जरूरी हो जाता है। ठीक है, तो कन्फेटी टाइम, ठीक है, मतलब चैप्टर हमारा खत्म हो गया है, थोड़ा आप लोग सेलिब्रेट वगैरह कर सकते हो, pat your backs, good job. ठीक है, सो, uh, अब आपको थोड़ा बहुत आइडिया लगा होगा कि है क्या political theory. Like I said, पहला चैप्टर है, सिर्फ इंट्रोडक्शन था ये, आ, अभी आपको पूरी कहानी समझ नहीं आई होगी, धीरे धीरे जैसे जैसे चैप्टर स्टार्ट होंगे सब समझ आ जाएगा। ओके, चलो बच्चों, तो आज के लिए हम इतना ही करेंगे। मुझे कमेंट सेक्शन में बताना क्लास कैसी लगी, और हाँ मैं आपके कमेंट्स बिल्कुल बिल्कुल देखती हूँ। ठीक है, you can also reach out on Instagram, आप लोग Instagram पर भी डायरेक्टली मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो एंड बता सकते हो कि नेक्स्ट क्लासेस आपको कैसी चाहिए, कौन से सब्जेक्ट से रिलेटेड चाहिए एंड सो ऑन। ठीक है, चलो बच्चों, so that's it for today, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में। Till then bye bye, take care and thank you.